36 गड़ में लगता डाक्टरों के साथ हो रहे दुर्वेभार और मारपीट को देखती हुए आईये में आखिरकार आंदोरन पर उतारू हो गई है जिसके बाद बुधवार सुबा से ही प्राइवेट अस्पतालों में डॉक्टर ने अपनी OPD बंद रखी है इंडियन मेडिकल एस्पतालों के फैसले पर बुधवार की सुबा आठ बजे से ही सभी नीजे स्पतालों की OPD को बंद रखा गया है ताकि डॉक्टरों द्वारा किये गया अंदोलन से किसी भी मरीज को परिशानी ना हो इस प्रदर्सन का इंडियन मेडिकल एस्पतालों की केदर निकाय के अवाहन पर बुधवार को 36 गड़ में किया गया IMA के चेर्मेन महेश शिन्हनेस बंद की जानकारी देती भे कहा कि डॉक्टर्स के साथ लगतार दुर्वभार और मारपीट की घटनाई हो रही है उसके लिए सुरक्षा का एक वातवरन डॉक्टर्स को दिया जाए इन मांगों को लेकर सभी नीजिस पतालों ने अपनी OPD बंद रखी है जिन्हा ने आगे कहा कि डॉक्टरों की सुरक्षा के लिए बकायदा कानून भी बना हुआ है उस कानून को प्रभावशालियों और मजबूत बनाना आवश्यक है तो ऐसे हैं ऐसा देखने में आया है कि जो जानबूच के इस तरह की गतिविदिया करते हैं उनको भी आइडेंटीफाई किया जाए और उनको कडी सजा दी जाए इन्यार मेडिकल एसोसियेसन द्वारा स्पतालों की ओपीडी बंद रखकर डॉक्टर अपना विरोध जता रहे थे लेकिन मरीजों को परिसानी ना हो इस बात को भी ध्यान में रखकर इमर्जेंसी सेवा चालू रखी गई थी इधा स्वास्ति भाग की ओर से सभी शास्ति के स्पतालों में ओपीडी का वक्त दो पहर दो बजे से बढ़ा कर शाम पांच बजे तक कर दिया गया था सरकारे स्पतार और स्वास्त केंद्रों में ओपीडी का वक्त बढ़ने से मरीजों को जाज की सुईधा मिल रही थी देश टीवी के लिए कैमरामेन एसकनेस के साथ रीचा सहाई की रिपोर्ट